यूपी के गोरखपुर से एक सनसनीखेज मामला सामने आया है। यहाँ एक युवक ने नाबालिग लड़की की गला दबाकर हत्या कर दी। फिर आत्महत्या प्रतीत होने पर उसे फांसी पर लटका दिया गया। युवक का लड़की और उसकी मां दोनों से अफेयर था। जब इसकी जानकारी लड़की को हुई तो वह युवक पर शादी का दबाव बनाने लगी। शादी के 20 घंटे बाद ससुराल छोड़ चली गई दुल्हन। सच जानकर घर वालों के उड़े होश। अलवर में दुल्हन अपनी शादी के 20 घंटे बाद ससुराल से सोने चांदी के जेवरात और पैसे लेकर फरार हो गई। पीड़ित परिजन के मुताबिक फेरों के बाद दुल्हन की मां ने पति के इलाज के लिए दो लाख रुपए उधार मांगे। इसके बाद वे वहां मौजूद लोगों के सामने दो लाख रुपए दे दिए। मगर सत्रह जनवरी की रात दुल्हन नकदी और जेवर लेव फरार हो गई।
यूपी के गोंडा में शादी के पांच दिन बाद ही दुल्हन ने ससुराल में खेल कर दिया। दुल्हन ने पहले तो पति और ससुराल वालों का भरोसा जीता। शादी के पांच दिन बीत जाने के बाद उसने अपनी रंग दिखा दिया। दुल्हन के कारनामे की भनक किसी को लगती, इससे पहले ही वह वहां से चंपत हो गई। दुल्हन के इस काम में एक महिला मित्र ने भी साथ दिया। ससुराल वालों को जब इम्मा मामले की जानकारी हुई तो वह सीधे थाने पहुंचे। ससुराल वालों ने पुलिस को पूरे मामले की जानकारी दी। इसके बाद पुलिस ने दुल्हन की तलाश में जुट गई। पुलिस ने दुल्हन को गिरफ्तार कर लिया है। साथ ही उसके चार सहयोगियों को भी पुलिस ने धर दबोचा। पुलिस ने उनके पास से चोरी गए गहने भी बरामद किए हैं। खुलासे के लिए पुलिस अधीक्षक ने तीन टीमें लगाई थीं।